अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं khwab ki tabeer के बारे में। khwab में इन चीज़ों को देखा तो इसका क्या मतलब होगा, इनकी ताबीर क्या होगी। जब बंदा रात को सोता है तब इंसान एक जगह सोया रहता है और उसके दिमाग में कई बातें आती हैं। पता नहीं इंसान क्या-क्या और कुछ khwab में देखता है। बहुत से लोग khwab में मुर्दे देखते हैं। khwab में मुर्दे देखने की क्या ताबीर है? अगर कोई शख्स मुर्दे को देख रहा है तो उसकी कंडीशन देखी जाएगी कि मुर्दे को किस हालत में देखा। अगर मुर्दा रिश्तेदार है, कुछ मांग रहा है तो उस पर ईसाले सवाब करें। मुर्दा अच्छी हालत में दिखाई दे तो मुर्दा अच्छी जगह यानी जन्नत में होगा, और अगर मुर्दा बरहाना या नंगा दिखाई दे या गंदी जगह दिखाई दे तो समझो वो जहन्नम में है। फिर भी मरने वाले के लिए ईसाले सवाब करना बहुत ज़रूरी है। जब मुर्दा अपने पास बुलाए तो बहुत से लोगों का मानना होता है कि वो शख्स जिसने khwab देखा वो मर जाएगा। ऐसा नहीं है, बल्कि जिस इंसान के बारे में हम ज़्यादा सोचते हैं वो जहनी ख़यालात की वजह से हमें khwab में दिखाई देता है। दूसरा है khwab में मौत देखना कैसा। किसी जिंदा की यानी कोई शख्स जिंदा है और हमने उसकी मौत देख ली। अगर khwab देखने वाला नेक है, ईमान वाला है और वो मौत देख रहा है तो आगे हादसात आने का अंदेशा है, हमें चाहिए तौबा करें। तीसरा है khwab में शादी देखना कैसा। बहुत से लोगों का मानना है कि जिसकी शादी देखी है उसकी मौत होगी। ऐसा हरगिज़ नहीं है, बल्कि जब कोई बंदा किसी khwab में शादी देखता है तो अल्लाह पाक उसको इज्जत देगा। शर्त है कि khwab देखने वाला नेक और परहेज़गार हो, ईमान वाला हो। और अगर khwab देखने वाला नेक नहीं है तो उस बंदे को जिसकी शादी देखी है उस पर मुसीबत आएगी। नंबर चार है khwab में ज़िना देखना। किसी ने khwab में ज़िना होते देखा हो, ये सब शैतान की तरफ से होता है। तो khwab देखने वालों को तौबा करना चाहिए, अस्तगफार पढ़ना चाहिए। पांचवा है khwab में पानी देखना। बहुत से लोग khwab में देखते हैं कि पानी पर चल रहा है, तो इस khwab की ताबीर ये होगी कि आने वाले वक्त में उसको अच्छा मुकाम हासिल होगा, इज्जत मिलेगी, नौकरी मिलेगी। शर्त है पानी साफ़ सुथरा हो, और अगर गंदा पानी होगा तो ये गुनाहों की नौसत होगी। तौबा करे, अस्तगफार पढ़ते रहें।
अगला है मनी निकलना यानी नाइट फेल होना। ये भी शैतान की तरफ से होता है। लोग गंदा khwab देखते हैं और नापाक हो जाते हैं, तो लोगों को चाहिए कि तौबा करें, अस्तगफार पढ़ते रहें। khwab में हम बिस्तरी देखना, बंदा किसी के साथ हम बिस्तरी करता है, ये भी शैतान की तरफ से होता है। khwab देखने वालों को औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम की कसरत से विर्द करना ज़रूरी है। तौबा करें, अस्तगफार पढ़ें। khwab में डर लगना, लोग सोते सोते khwab में डर जाते हैं और उठकर बैठ जाते हैं। बहुत सी मर्तबा ये होता है, हम चल रहे हैं, पीछे से कोई दौड़कर हमें पकड़ना चाहता है, हम भागना चाहते हैं, भाग नहीं पाते। तो कोई डरावना khwab देखे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो भी इस तरह से khwab देखे तीन बार सूरह नास पढ़कर फूंक मार दें। ये थी दोस्तों khwab ki tabeer। वीडियो अच्छा लगे तो दिल से एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखना, आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों जाते जाते कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिख दें। क्या पता किस भाई की जुमा से निकला आमीन अल्लाह पाक की बारगाह में कबूल हो जाए और उसके सदक़े तमाम मुसलमानों की मुसीबतें दूर हो जाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम।